हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं मिनहाज सीसी और यहाँ पर Badalona CC के बीच में होने वाले आज के ई सी एस टी टेन के पहले मुकाबले की। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ भैया, दोनों ही टीम्स का टूर्नामेंट इतना बढ़िया नहीं रहा है अभी तक। अगर आप देखोगे दोनों ही टीम्स, तो मैं आपको बताता हूँ भाई कितने कितने यहाँ पर मुकाबले हो गए हैं। चार चार मुकाबले दोनों टीम्स ने खेल लिए हैं और ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस दोनों ही टीम्स की नहीं रही है। यहाँ पर अभी जो हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो अभी जो वीडियो देख रहे हो उसी की डिस्क्रिप्शन में आपको telegram का लिंक मिल जाएगा। उसके ऊपर क्लिक करोगे सीधा मेरे चैनल पे आ जाओगे। फाइनल अपडेट चैनल पर ही मिलने वाली है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपको आ, मतलब इस मुकाबले में होने क्या वाला है, देखो आपके पास कुछ स्टैंड आउट प्लेयर हैं जो आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जिन्हें मतलब सभी के सब लेकर जाने वाले हैं। बहुत कम होंगे कि भैया हेड टू हेड में तो आ, वो करने वाले हैं, मतलब स्विच करने वाले हैं। पर कई सारे प्लेयर्स हैं जो आप ग्रैंड लीग में रख सकते हो, ग्रैंड लीग में आप जो है उन्हें ट्राई कर सकते हो। तो वो प्लेयर्स की हम यहाँ पर बात कर लेंगे। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी जो हम यहाँ पर सारी की सारी डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले वेदर रिपोर्ट, टेम्परेचर क्या है भैया, 12 से 15 डिग्री सेल्सियस के बीच में टेम्परेचर रहने वाला है और यहाँ पर कोई भी चांस नहीं है रेन के। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट चांसेस हैं, तो वो मान के चलो कि भैया नहीं होने वाली रेन, वो तो बादल आएंगे और चले जाएंगे, वो वाला बात होगा। यहाँ पर pitch report की अगर मैं बात करूँ, आर्टिफिशियल पिच है यार, आ, मतलब नाइलॉन की पिच होती है, आर्टिफिशियल पिच है, वो ज़्यादा चेंज तो होती है नहीं, पर वही है कभी कभार बॉलर्स को फेवर कर जाती है, कभी कभार बैट्समैन को फेवर कर जाती है, कभी कभार वो पिच स्लो हो जाती है, कभी कभार वो पिच भाई बिल्कुल ही फास्ट हो जाती है। तो हिट द डेक बॉलर अगर आप हो, अगर आप बाउंसर मार सकते हो तो बाउंसर्स, मैंने ये देखा है कि भैया बाउंसर्स ज़्यादा बढ़िया नहीं खेल पा रहे हैं प्लेयर्स, तो हो सकता है कि भैया बाउंसर्स जो मतलब हिट द डेक बॉलर है उन्हें ज़्यादा फेवर करने वाली है pitch. Average first inning score की अगर मैं बात करूँ 113 रन। रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग की अगर मैं बात करूँ, चार बार जो है चेज करते हुए टीम यहाँ पर जीती है, एक बार यहाँ पर हारी है। तो ये देख के चलो कि भैया पिछले पाँच मुकाबलों में चार बार चेज करते हुए जीती है टीम। तो जोन सी टीम चेस कर रही है उनके प्लेयर्स ज़्यादा रखना है एज़ कंपेयर टू जोन सी टीम पहले बैटिंग कर रही है, क्योंकि पहले बैटिंग करने वाली टीम के ना ज़्यादा विकेट्स गिर रहे हैं एज़ कंपेयर टू चेस करने वाली टीम के। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, किजर अली आपके पास है एक ठीक ठाक पिक, मोहम्मद रियाज आपके पास है। यहाँ पर अगर आप देखो भैया तीन मुकाबले खेले और तीनों के तीनों मुकाबलों में विकेट भी चटका रहा है, प्लस साथ में आपको रन्स भी बना कर दे रहा है। ओपनिंग कर रहा है तो बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है। जे इकबाल सात रन, तीन रन, फिफ्टी थ्री रन और फिर उसके बाद पाँच रन। देखो एक मुकाबले में बढ़िया परफॉर्म कर गया, फिर अगले मुकाबले में सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हो गई, पाँच पर पाँच रन मार के गया। फिर उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सरफराज अहमद बीस आठ छब्बीस रन के साथ एक विकेट उन्नीस रन, यू मुश्ताक जीरो पंद्रह एक और चौदह। फिर उसके बाद मजिद हनीफ आपके पास है चार रन। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ मोहम्मद आफ्ताब जीरो दो रन के साथ दो विकेट एक विकेट। उसके बाद खालिद महमूद ज़्यादा कुछ किया ही नहीं भाई इस प्लेयर ने। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बाबर बसरत आपके पास है नौ रन, फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ दिलशार अहमद आपके पास है दो विकेट इसने झटकाई। यहाँ पर अगर आप देखो खालिद महमूद ने ना ही बॉलिंग करवाई ना ही बैटिंग करवाई, पर इसके stats मैंने आपको कल telegram पे प्रोवाइड करवा दिए थे। अगर आपको देखना हो खालिद महमूद सर्च कर लेना चैनल पे, वो आपको मिल जाएगा कि खालिद महमूद के क्या stats थे। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सरफराज अहमद पहले मुकाबले में बॉलिंग, दूसरे में, तीसरे में, चौथे में, हर एक मुकाबले में बॉलिंग करवा रहा है। एम रियाज की अगर मैं बात करूँ दूसरे मतलब दूसरे मुकाबले से आया है और हर एक मुकाबले में आपको विकेट चटका के दे रहा है। किजर अली देखो इतना कंसिस्टेंट नहीं है कि आपको भैया हर एक मैच में बॉलिंग करवा के दे देगा, हर एक मैच में विकेट ला के दे देगा, पर ओपनर है, बढ़िया परफॉर्म कर दिया था एक आधे दो मुकाबलों में, तो इसीलिए इसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर अमर शहजाद आपके पास है, दो ओवर इसने करा हुआ है। मोहम्मद आफ्ताब आपके पास है, एक ओवर में पच्चीस रन दिए पिछले मुकाबले में, ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म नहीं करा पर अपनी टीम का कैप्टन है तो कभी भी बॉलिंग कर सकता है, तो इस हिसाब से अगर आप रखना चाहते हो रख सकते हो। उसके बाद दिलशर अहमद आपके पास है, दो over thirty nine run zero wicket, बहुत बढ़िया परफॉर्म नहीं कर रहा है, पर अगर आप देखो थोड़ी सी कंसिस्टेंसी थी भाई इसके पास दिलशर अहमद। यहाँ पर अगर आप देखो दो विकेट। अब दिलशर अहमद ने ना जो पिछला टूर्नामेंट खेला था ई सी एस टी टेन का, वहाँ पर तो इसे बॉलिंग भी नहीं दी गई थी, एटलीस्ट यहाँ पर बॉलिंग तो दी जा रही है और यहाँ पर दो ओवर कंप्लीट करवा रहा है। हो सकता है आज के मुकाबले में बॉलिंग ना दी जाए। अब अगर मैं बी एस एच की अगर मैं बात करूँ तो भैया चार मुकाबले इसने भी खेले हैं, एक ही जीता है, मिनाज ने भी एक ही जीता है। बाबर की अगर मैं बात करूँ बढ़िया प्लेयर है, चौदह अट्ठाईस पच्चीस और सत्रह, फिर उसके बाद कुलदीप लाल फिफ्टी फोर अट्ठारह बत्तीस और छः, फिर उसके बाद विकेट जो चटका रहा है वो तो चटका ही रहा है। हमजा सलीम छः रन के साथ एक विकेट, छत्तीस रन के साथ एक विकेट, उनतीस रन के साथ एक विकेट, तेईस रन के साथ एक विकेट। ये तीन प्लेयर्स आपके पास जरूर होने चाहिए। कंसिस्टेंसी देखा करो, ये मत देखा करो कि भैया आज ग्रैंड लीग जीतनी है तो फिर कल क्या, मतलब आज जीत जाओगे तो फिर कल क्या होगा। इसलिए कंसिस्टेंट प्लेयर ज़्यादा जो कंसिस्टेंट हैं वो प्लेयर्स के ऊपर ज़्यादा फोकस करा करो एज़ कंपेयर टू कि भैया जो अनकंसिस्टेंट है। हाँ कुछ प्लेयर्स होते हैं कि वो अभी तक बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं पर उसके बाद जो है विकेट नहीं चटका पा रहे, तो उनका होता है कि हाँ चलो इनके साथ रिस्क ले जाते हैं। तो वैसे कुछ प्लेयर्स अगर आपको मिलते हैं तो उनके ऊपर रिस्क लिया जाता है भैया, बिल्कुल आंख बंद करके रिस्क नहीं लिया जाता है। सजवल खान हो गया अभी चौथे नंबर पर आ रहा है और रन्स बना नहीं रहा, इस प्लेयर के ऊपर आप रिस्क ले सकते हो कि चौथे नंबर पर आ रहा है भैया तो ट्राई कर सकते हैं, पर वो भी रिस्की ग्रैंड लीग में। दिलवर खान आपके पास है जीरो रन एक रन, फिर उसके बाद बिलाल खान आपके पास है दस और अट्ठारह, ये प्लेयर बढ़िया है, इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। उसके बाद मलिक माटी आपके पास है चार रन। देखो पहले जो इसके होते थे ना जहाँ पर ई सी एस टी टेन में पिछले क्लब में खेला था, तो वहाँ पर अगर मैं बात करूँ इससे ओपन करवाया जाता था, वहाँ पर ये रन्स तो इतने नहीं मारता था पर बॉलिंग बहुत बढ़िया करवाता था, बहुत तगड़ी बॉलिंग करवाता था। यहाँ पर अभी इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं रही है बॉलिंग से भी। उमर जावेद आपके पास है एक रन के साथ एक विकेट, एक रन के साथ एक विकेट और तीन विकेट। उसके बाद सफ़ीर मोहम्मद आपके पास है एक विकेट, दो रन के साथ एक विकेट।
नीचे आ जाओ, नीचे आपको हर एक प्लेयर के stats मतलब हर एक प्लेयर की बॉलिंग डिपार्टमेंट में क्या करा है क्या नहीं। देखो ये तीन प्लेयर तो आपके पास पक्का होने चाहिए, ये जो जिनके ऊपर मैंने टिक मारा है, क्योंकि ये तीनों के तीनों आपको कंसिस्टेंसी से बॉलिंग करवाते हुए दिख जाएंगे। फिर उसके बाद मलिक माटी ट्राई कर सकते हो, तो सफ़ीर महमूद। सफ़ीर महमूद का क्या है, हर एक मुकाबले में आपको मतलब एटलीस्ट दो ओवर तो करवा के दे रहा है, तो चांसेस ज़्यादा होते हैं भैया, दो ओवर करवा रहे हो तो चांसेस ज़्यादा हैं कि आप विकेट लेकर जा सकते हो as compare to Malik Mati. Malik Mati को भी ट्राई कर सकते हो, पर ग्रैंड लीग में करना, स्मॉल लीग में अभी के लिए मत करना। देखते हैं एंड में क्या बनता है कॉम्बिनेशन क्या नहीं। तो यहाँ पर अभी जो हम टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं। हम टीम की बात डिस्कस करने से पहले जिन भाइयों ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा, Telegram Channel ज्वाइन कर लो। जिन भाइयों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी है, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर। एच अली यहीं से नीचे शुरू कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर एच अली आपके पास है, ए हुसैन आपके पास है, यू मुश्ताक, तीनों players grand league choice. You Mushtaq आपको ऊपर ला के दे रहा है, मतलब ऊपर आ रहा है, तो और भी बढ़िया ग्रैंड लीग चॉइस है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, के लाल बी खान दोनों प्लेयर्स होने चाहिए। यहाँ पर आपको ये है कि अगर आप एक्स्ट्रा ऑलराउंडर लेकर जाना चाहते हो तो नहीं लेकर जा पाओगे, वो वाली बात है, तो वो आप My Team11 पर लेकर जा सकते हो, उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा। तो वहाँ पर अगर मैं बात करूँ, एम रियाज आपके पास है, जे इकबाल है, एम आफ्ताब है। एम आफ्ताब नवाज भैया बॉलिंग करवाएगा, बैटिंग करेगा नहीं, बैटिंग के बहुत कम चांसेस है इस प्लेयर के। यहाँ पर दिलवर खान को ट्राई कर सकते हो, एस खान को ट्राई कर सकते हो। अब मेन बात यह है कि भैया बी खान को क्या मैं ट्राई कर सकता हूँ, बिलाल खान को। एक बाबर खान है, एक बिलाल खान है। बिलाल खान ने पिछले मुकाबले में अट्ठारह रन मारे हैं, तो इस प्लेयर को भी आप अकाउंट में ले सकते हो कि भैया हाँ ये प्लेयर भी ठीक ठाक ऑप्शन है। एम आफ्ताब को ड्रॉप करके बाबर बिलाल खान, ओ, हाँ बाबर खान सॉरी, बिलाल तो वो है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास एच सलीम और एस अहमद दोनों प्लेयर्स बढ़िया हैं। मा, मलिक माटी देखो एक मुकाबले में विकेट छटका कर देकर गया, वही पॉइंट्स हैं। और तो मतलब इतनी बेकार बॉलिंग थी, इकोनॉमी के पॉइंट्स भी कटे हैं इसके, तो वो देख के चलो। चार तीन मुकाबले खेले और सिर्फ टोटल सत्ताईस पॉइंट, तो वो आप देख के चलो माइनस भी होंगे इसके, गारंटी बात है। यहाँ पर अगर आप देखो देखो पहला मुकाबला माइनस वन, फिर छब्बीस, मतलब पच्चीस वो थे। यहाँ पर भी इसके भैया पॉइंट्स कटे हैं, पक्का पॉइंट्स कटे हैं यहाँ पर माइनस में। हाँ देखो इकोनॉमी का माइनस चार हो गए यहाँ पर, और उसके बाद अगर आप देखो तो यहाँ पर भी माइनस हुए हैं इसके, वही इकोनॉमी के माइनस चार हुए हैं, स्ट्राइक रेट के माइनस चार हुए हैं, मतलब वही छः पॉइंट्स तो ऐसे ही गवा दिए भाई। तो ये देख के चलना कि माइनस में भी लेकर जा रहा है ये प्लेयर, इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर रहा है। खालिद महमूद हो सकता है बॉलिंग करवा जाए, आपको इसके stats प्रोवाइड करवाई चुका हूँ telegram पर। यू जावेद आपके पास है, जैदुल्ला है, डी अहमद है और एस मोहम्मद, पूरी की पूरी टीम। और ये पूरे के पूरे ऊपर के चार प्लेयर आपके पास होने चाहिए। जैदुल्ला इतनी कंसिस्टेंसी नहीं खेल रहा है, एक मुकाबला खेलता है एक नहीं, एक खेलता है एक नहीं। बी बसरत लगा लेना उसकी जगह अगर जेडुल्ला नहीं खेलता हुआ बी बसरत आपके लिए बॉलिंग करवा के दे देगा। B Basrat is a good pick. पहले जो इनके मुकाबले हुए थे वहाँ पे बहुत बढ़िया परफॉर्म करा था। सबसे पहली टीम की अगर मैं बात करूँ, कैप्टनसी के लाल है और वाइस कैप्टनसी दे रखी है वो एम रियाज को दे रखी है, जे इकबाल है, एम आफ्ताब है, बी खान है, एस अहमद है, एच सलीम है, फिर उसके बाद जेड उल्ला है, डी अहमद है, यू मोहम्मद, यू जावेद और यहाँ पर अगर आप देखो एस मोहम्मद। पूरी की पूरी टीम आपके लिए स्मॉल लीग फेवरेबल है। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, S Saleem as a captain, U Javed as a vice captain, S Mohammad, Z Ullah. पूरी की पूरी टीम ग्रैंड लीग फेवरेबल है। जेड अली के अली आपके पास है, उसके बाद एस अहमद है, डी खान है, जे इकबाल, एम रियाज, बी खान और के लाल। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल है। ग्रैंड लीग में बहुत बढ़िया परफॉर्म करके दे देगी। अपडेटेड टीम telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।